नमस्कार दोस्तों, कोरोना संकट के बीच इस वक्त एक बड़ी जानकारी और बेहद दुखद खबर निकलकर सामने आ रही है। जाने माने पत्रकार और टीवी एंकर रोहित सरदाना, जो कि हरियाणा से बिलोंग करते हैं, वो अब इस दुनिया में नहीं रहे हैं। रोहित सरदाना को हर कोई जानता है, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं, आप लोग भी इसको जानते होंगे। लेकिन रोहित सरदाना पिछले कई दिनों से कोरोना की वजह से परेशान चल रहे थे, बीमार चल रहे थे। सोशल मीडिया पर उन्होंने कई ट्वीट भी किए कि मैं अब ठीक हूं, रिकवर कर रहा हूं। लेकिन इस बीच एक दुखद खबर जो सब निकलकर सामने आई है वो बेहद परेशान करती है। ज्यादा जानकारी के लिए जुड़ रहे हैं मेरे साथ मेरे सहयोगी जी, बताएं।
जी बिल्कुल हेमंत, एक बड़ी खबर आ रही है, एक बहुत बुरी खबर आ रही है। हालांकि खबरें लगातार बुरी आ रही हैं और इस बुरी खबर के दौर में एक और बड़ी खबर आई है, रोहित सरदाना का निधन हो गया है। बताया जा रहा है कि उनका निधन जो है वो कोरोना वायरस की वजह से हुआ है। और अब से थोड़ी देर पहले ही सुधीर चौधरी, जो कि रोहित सरदाना के साथ जी न्यूज़ में काम किया करते थे, उन्होंने भी ट्वीट कर कर इस खबर का कंफर्मेशन किया है। उन्होंने साफ तौर पर यह कहा है कि थोड़ी देर पहले उन्हें फ़ोन आया है, उसमें जो कहा गया उसे सुनकर मेरे हाथ पैर कांपने लगे। हमारे मित्र और सहयोगी रोहित सरदाना की मृत्यु की खबर थी। ये वायरस हमारे इतने करीब से किसी को उठा ले जाएगा, ये कल्पना नहीं की थी, इसके लिए मैं तैयार नहीं था। ये भगवान की नाइंसाफ़ी है। ओम शांति। तो ये एक बड़ी कंफर्मेशन सुधीर चौधरी की तरफ से भी है। एक बुरी खबर है, Aaj Tak में काम करने वाले रोहित सरदाना का निधन हुआ है। सुशांत सिन्हा ने भी इसे लेकर ट्वीट किया है और साथ तौर पर लिखा है कि रोहित सरदाना नहीं रहे, यकीन से परे जैसा है। कोरोना संक्रमित थे लेकिन पता चला कि कल तक ठीक थे, आज अचानक ऐसी खबर। लगातार देश में जिस तरीके के कोरोना मामले आ रहे हैं, लोगों को ये लगता है कि शायद आमजन या फिर जो लोग बाहर परेशान हैं, जिन लोगों को ऑक्सीजन की समस्या हो रही है, जो लोगों को कोरोना वायरस से जिनकी मौत हो रही है, वो हमारा मामला शायद नहीं है। और इसी वजह से लगातार कोरोना के मामले जो हैं वो बढ़ते जा रहे हैं, क्योंकि हर्षवर्धन का जो बयान कल आया, साफ तौर पर उन्होंने कहा कि देश में ऑक्सीजन की कोई कमी नहीं है, जिसको ऑक्सीजन की जरूरत है उसे ऑक्सीजन मिल रही है। यूपी के सीएम का भी बयान आया कि कोई अस्पताल अगर ऑक्सीजन को लेकर शिकायत करेगा तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। लेकिन धरातल पर, ज़मीन पर जिस तरह की स्थिति है उसे देखते हुए ये एक और बुरी खबर, रोहित सरदाना की मृत्यु हो गई है। Aaj Tak में वो काम किया करते थे, उससे पहले वो जी न्यूज़ में थे और ताल ठोक के नाम का एक प्रोग्राम उनका काफ़ी पॉपुलर हुआ करता था, जबकि Aaj Tak में दंगल उनका शो काफ़ी फेमस रहा। और रोहित सरदाना कोरोना संक्रमित हैं, इस बात की खबर पिछले कई समय से थी, लेकिन कोरोना संक्रमित होने के बाद, क्योंकि उनकी उम्र बहुत ज़्यादा नहीं थी, तो ऐसा माना जा रहा था कि जिनकी उम्र ज़्यादा नहीं है वो जल्दी रिकवर कर लेते हैं। और रोहित सरदाना एक नाम है तो जाहिर सी बात है कि मेडिकल सुविधाओं की उनके साथ में कोई कमी नहीं रही होगी, क्योंकि वो Aaj Tak के एक जाने माने चेहरे थे और देश के जो पत्रकार बिरादरी है उसमें उनका एक जो स्टेटस है वो जाहिर सी बात है सेलिब्रिटी स्टेटस रहा। लेकिन अब रोहित सरदाना की मृत्यु ने सबको हिलाकर रख दिया है कि आखिर रोहित सरदाना कोरोना के शिकार हो गए।
जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए बहुत दुखद खबर ये, जैसे कि आपने भी जानकारी दी है कि तकरीबन 50 लोग जो जर्नलिस्ट हैं वो कोरोना इस काल में समा चुके हैं, उनकी जान जा चुकी है। रोहित सरदाना जैसा एक शानदार और अच्छे नेचर के एंकर रोहित सरदाना भी इस दुनिया में इस वक्त नहीं रहे। कोरोना की वजह से ही उनकी जान चली गई है। सोशल मीडिया पर भी लगातार इसको लेकर अब जानकारी निकलकर सामने आई, लेकिन यह हैरानी इस बात को लेकर है कि जिस संस्थान में वो काम कर रहे थे, यानी कि Aaj Tak का अगर जिक्र करें, उनकी मृत्यु होने के बाद भी वहां पर बंगाल इलेक्शन को लेकर जानकारियां दी जा रही थीं। अब आप क्या सोच रहे हैं दोस्तों, जरूर हमारे साथ इसको लेकर कमेंट बॉक्स में आकर कमेंट करें, क्योंकि इस वक्त स्थितियां बहुत ज्यादा भयावह नजर आती हैं, जहां पर जाने माने लोग अब इस दुनिया में नहीं रह रहे।